Hello students, welcome to my Mathur classes. अपन पढ़ रहे थे विद्युत रासायनिक प्रभाव एवं रासायनिक सेल, जो आपके फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है। और इसमें क्या है कि अपन ने पढ़ा था कि भाई विद्युत रासायनिक प्रभाव एवं रासायनिक सेल में सबसे पहले अपन ने पढ़ा था कि भाई विद्युत रासायन विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है, एनोड कैथोड इलेक्ट्रोड क्या होते हैं। और अपन ने पढ़ा था फैराडे का वैद्युतिक अपघटन का नियम, जो बहुत इम्पोर्टेंट है। मैंने आपको बताया था फॉर्मूला याद आता ही आता है, M is equal to Z I T. इसके आधार पर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो अपन ने क्वेश्चन भी इसके किए थे। उसके बाद अपन ने किया था रासायनिक तुल्यांक। भाई रासायनिक तुल्यांक का फॉर्मूला क्या होता है, परमाणु भार बटा संयोजकता। तो इनके बारे में अपन ने पिछले वीडियो में पढ़ा था। आज अपन पढ़ेंगे भाई विद्युत अपघटन के उपयोग क्या है और रासायनिक सेल होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में आज अपन पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको कहना चाहती हूँ, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उसको बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कीजिए, पास में दिए हुए बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। और आप साथ में पूरी वीडियो को आराम से देखिए और फिर उसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगता है, चाहे आप क्वेश्चन पूछो, चाहे आप आपको वीडियो कैसा लगता है उसके बारे में आप बताओ। कमेंट बॉक्स में कमेंट करने से हमको खुशी होती है कि भाई चलो स्टूडेंट ने वीडियो देखा और उसको पसंद आया। किसी को मन में डाउट होता है तो वो क्वेश्चन भी पूछते हैं और उसका रिप्लाई भी मैं करती हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। अभी क्या है, एक लॉकडाउन है, सभी स्टूडेंट्स घर पे हैं, तो घर बैठे आप फ्री बैठे हैं तो थोड़ी पढ़ाई भूल गए हो, कॉलेज में जो पढ़ाई की है तो आप घर बैठे एक एक वीडियो को देखोगे तो आपको अपना वापस याद आ जाएगा। तो आज अपन पढ़ेंगे वैद्युतिक अपघटन के उपयोग, एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस, कि भाई वैद्युतिक अपघटन के उपयोग क्या-क्या होते हैं। पहला है विद्युत रंजन, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। दूसरा है विद्युत मुद्रण, इलेक्ट्रोटाइपिंग। तीसरा है धातु शोधन, प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल।
चौथा है धातु निष्कर्षण, एक्सटेंशन ऑफ मेटल। पांचवा विद्युत वाहक बल का उत्पादन, प्रोडक्शन ऑफ ईएमएफ। छठा है कैपेसिटर निर्माण, कंस्ट्रक्शन ऑफ कैपेसिटर्स। की ये छह प्रकार के उपयोग होते हैं। जैसे सपोज किया, जैसे दे दिया पहला विद्युत रंजन, कि भाई विद्युत रंजन क्या होता है, तो अपन कोई भी चीज़ होती है उस पर अपन किसी सतह पर अपन किसी चीज़ की परत चढ़ाते हैं, जिसको आप मारवाड़ी में कहते हो जोल चढ़ाना, तो उसको सम, आ, परत को क्या सुरक्षित रखने के लिए अपन उस पर जोल चढ़ाते हैं, तो ये जो क्रिया होती है वो विद्युत रंजन क्रिया होती है। तो जैसे तो इस टाइप के भी ये विद्युत मुद्रण अलग काम है, धातु शोधन का अलग, धातु निष्कर्षण का, विद्युत वाहक बल उत्पादन का और कैपेसिटर निर्माण का ये अलग अलग कार्य है। पर एग्जाम में अपन को इनके बारे में कुछ नहीं आता है। एग्जाम में जो है शॉर्ट अपन वही करेंगे, क्योंकि इतना ब्रीफली करने के लिए अपने पास टाइम नहीं है। और दूसरी बात, अपने एग्जाम में एमसीक्यूज आते हैं, तो एमसीक्यूज में जो क्वेश्चन आता है, जो बनता है, मैं आपको बता देती हूँ कि भाई इस टाइप का क्वेश्चन इसमें बनता है। अब अपन पढ़ते हैं कि भाई रासायनिक सेल, रासायनिक सेल क्या होते हैं। अब एक भाई रासायनिक सेल क्या होते हैं, तो रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप विद्युत वाहक बल पैदा करने वाली युक्ति रासायनिक सेल कहलाती है। अब जो Chemical Cell है, इस दो प्रकार के होते हैं, एक प्राथमिक सेल और एक द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेल को कहते हैं प्राइमरी सेल और द्वितीयक सेल को अपन कहते हैं सेकेंडरी सेल। अब प्राथमिक सेल किसे कहते हैं और द्वितीयक सेल किसे कहते हैं? प्राथमिक सेल कहते हैं जिन सेलों में रासायनिक क्रियाओं के फलस्वरूप विद्युत वाहक बल विकसित होता है वह प्राथमिक सेल कहलाता है, और द्वितीयक सेल जिन सेलों में वैद्युतिक ऊर्जा का को रासायनिक क्रियाओं के रूप में एकत्र करके पुनः रासायनिक प्रतिक्रियाओं के द्वारा विद्युत वाहक बल पैदा किया जाता है वह द्वितीयक सेल कहलाता है। अब जैसे सिंपल सी बात बता देती हूँ, कोई प्राथमिक सेल यानी प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल में डिफरेंस ये होता है कि प्राइमरी सेल अपन यूज करके इसको अपन फेंक देते हैं, और द्वितीयक सेल होता है जिसको यूज करने के बाद अपन इसको वापस चार्ज करके भी इसका यूज लेते हैं। तो ये द्वितीय सेल ये होते हैं। और प्राइमरी सेल जैसे अपन ने कोई भी घड़ी का सेल भी लिया तो घड़ी का सेल क्या है, यूज किया, सेल खत्म हो गया, डिस्चार्ज हो गया, अपन फेंक देते हैं। तो ये कौन से सेल होते हैं, प्राथमिक सेल होते हैं। परंतु जो द्वितीयक सेल होते हैं उनको अपन वापस चार्ज करके भी इसका यूज करते हैं। अब देख प्राथमिक सेल कौन से होते हैं और द्वितीयक सेल कौन से होते हैं। प्राथमिक सेल छह प्रकार के होते हैं, मतलब प्राइमरी सेल छह टाइप के होते हैं।
पहला है वोल्टाइक सेल, दूसरा है डेनियल सेल, तीसरा है leclanche cell, चौथा है शुष्क सेल, पांचवा मरकरी सेल, छठा है सिल्वर ऑक्साइड सेल। ये प्राइमरी सेल होते हैं, ये छह प्रकार के होते हैं। और द्वितीयक सेल कौन से होते हैं? Lead acid cell, nickel iron cell और निकल कैडमियम सेल। तो प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल। अब अपन पहले प्राइमरी सेल कौन कौन से हैं उनके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर सेकेंडरी सेल के बारे में पढ़ेंगे। अब सबसे पहले अपन पढ़ते हैं वोल्टाइक सेल कि भाई वोल्टाइक सेल क्या होता है। तो वोल्टा नामक वैज्ञानिक है, उसने रासायनिक क्रियाओं के द्वारा विद्युत वाहक बल पैदा करने में सफलता प्राप्त की, इसलिए इसका नाम रखा है वोल्टाइक सेल। अब ये जो क्या है, ये आप देख रहे हैं ये कांच का एक जार है, इसके अंदर दो रोड लगी हुई है, एक कैथोड है और एक एनोड है। और जो जार है इसके अंदर H two S O four का इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ है। तांबे की छड़ है जो एनोड है और जस्ते की छड़ है जो कैथोड है। देखो ये दो छड़ें बनी हुई हैं, ये तांबे की है कॉपर एनोड, कॉपर छड़ है जो एनोड है और जिंक की है जो कैथोड है। इसके अंदर H two S O four भरा हुआ है। अब इसमें पूरी केमिकल रिएक्शन की अपन को ज़रूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में केमिकल रिएक्शन नहीं आता है। एग्जाम में सिर्फ ये आता है कि भाई जैसे वोल्टाइक सेल है तो इसका विद्युत वाहक बल कितना होता है या इसका कहाँ यूज होता है, तो इनका ही एग्जाम में आता है ज़्यादातर। और या फिर ये पूछ सकते हैं कि इसके अंदर जो एनोड की छड़ होती है वो कौन सी होती है और कैथोड की छड़ होती है वो कौन सी होती है। तो इसमें कैथोड और एनोड की छड़ है, ये तांबे की छड़ होती है जो एनोड होती है और जस्ते की छड़ होती है जो कैथोड होती है। इसके अंदर जो H two S O four का इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ होता है, H two S O four तो two H plus S O four इसमें इसमें जिंक से, जिंक पर कैथोड पर क्या है, जिंक है तो जिंक एस ओ फोर का हो गया। और एनोड पर क्या है, एनोड पर क्या है, तांबे की छड़ है, तो इसमें हाइड्रोजन क्या हो जाता है, इसमें हाइड्रोजन गैस होती है मुक्त हो जाती है। अब इसका इम्पोर्टेंट यह है कि जो ईएमएफ है, इसका ईएमएफ का पूरा नाम क्या बताया था मैंने, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, और यूनिट क्या होती है, वोल्ट होती है। तो इसका ईएमएफ है जो 1.08 वोल्ट होता है। अपन को सिर्फ जितने भी तरह के सेल है उनकी ईएमएफ कितनी होती है ये ज़रूर याद रखना है और यही इम्पोर्टेंट है। एग्जाम में ज़्यादातर यही पूछा जाता है। क्या पूछते हैं एग्जाम में, एक तो ईएमएफ कितना होता है, या एनोड और कैथोड की छड़ कौन सी होती है, या एनोड छड़ पर कौन सा ये भरा हुआ होता है, या उसमें इलेक्ट्रोलाइट कौन सा होता है। तो यही क्वेश्चन है। बाकी ये इक्वेशन का क्वेश्चन कहीं नहीं आता है कि इक्वेशन रासायनिक क्रिया कैसे होती है, क्यों होती है, इसके बारे में नहीं होता है।
अब अपन पढ़ रहे हैं वोल्टाइक सेल। अब दूसरा आता है डेनियन सेल कि भाई डेनियन सेल क्या होता है। अब देखो इसमें अपन डायग्राम भी देख रहे हैं डेनियन सेल का, ये भी ये क्या है, कांच का ये जार है और डेनियन जो इसका वैज्ञानिक है, इस वैज्ञानिक ने इस सेल में, सेल का नाम डेनियल सेल रखा है। इसमें क्या है कि एनोड के रूप में जो तांबे का बेलनाकार एक पात्र होता है और इसमें देखो एनोड के रूप में तांबे का एक पात्र होता है, पात्र के अंदर एक बालकोनी है, मतलब ये ये जो छोटी सी की ये बनी हुई है ना, ये क्या है, बालकोनी है या छज्जा है। इसके अंदर सी यू एस ओ फोर इसके क्रिस्टल्स रखे होते हैं। सी यू एस ओ फोर यानी कि कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट के ये क्रिस्टल्स इसके अंदर रखे हुए होते हैं और इसमें कॉपर सल्फेट का ही गोल भरा हुआ होता है। अब जो कॉपर सल्फेट का ही गोल होता है इलेक्ट्रोलाइट के रूप में होता है और इसमें एक पोरस पोर्ट होता है। ये कौन सा पोर्ट है? Porous port. पोरस पोर्ट को अपन हिंदी में कहते हैं सरंध्र पात्र, सरंध्र, सरंध्र पात्र, जिसको कहते हैं पोरस पोर्ट। इसके बीच में एक पोरस पोर्ट है। इसमें क्या है कि H two S O four भरा हुआ है। इस पोर्ट के अंदर क्या भरा हुआ है? H two S O four भरा हुआ। और बीच के अंदर क्या है? एक छड़ है, जो कौन सी है? जिंक की छड़ है। और जिंक की छड़ है जो क्या है? कैथोड का कार्य कर रही है और ये कॉपर का है जो एनोड का काम कर रहा है। अब इसके अंदर क्या है कि केमिकल रिएक्शन क्या है ये अपन को कोई मतलब नहीं। इसका डेनियन सेल का जो विद्युत वाहक बल होता है वो 1.11 वोल्ट होता है। क्या होता है? डेनियन सेल का विद्युत वाहक बल 1.11 वोल्ट होता है और इसका आंतरिक प्रतिरोध होता है वो 2 से 6 ओम होता है। क्या होता है? आंतरिक आंतरिक प्रतिरोध प्रतिरोध कितना होता है? 2 से 6 ओम होता है। और इसका जो यूज होता है लैब में स्थिर वोल्टेज प्रदान करने के लिए इस सेल का प्रयोग किया जाता है। अब तीसरा आता है leclanche cell कि भाई leclanche cell क्या होता है। अब इसमें भी क्या होता है, ये एक कांच का पात्र होता है, इसके अंदर अमोनियम क्लोराइड का अम्ल भरा होता है, घोल भरा हुआ होता है। अमोनियम क्लोराइड N H four C L का घोल भरा होता है, बीच में पोरस पोर्ट होता है। ये जो पोरस पोर्ट है सरंध्र पात्र होता है, इसके अंदर मैग्नीज डाइऑक्साइड का चूर्ण भरा हुआ होता है। मैग्नीज डाइऑक्साइड का चूर्ण भरा हुआ होता है। मैग्नीज डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? एम एन ओ टू।
एम एन ओ टू का इसमें चूर्ण भरा होता है। पात्र के बीच में एक ए, ये होता है और बीचों बीच में एक छड़ होती है जो होती है कार्बन की छड़ होती है, जो क्या करती है, कार्बन की छड़ कैथोड का कार्य करती है। और बीच में इसमें क्या है कि कार्बन की छड़ है जो क्या है कैथोड का कार्य करती है, और ये जो है ये, ये कैथोड का कार्य नहीं करती, कैथ ये एनोड का कार्य करती है और ये कैथोड का कार्य करती है। अब इसका जो विद्युत वाहक बल है ये वन पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट है और इसका जो यूज होता है विद्युत घंटी और टेलीफोन में इसका यूज होता है। मतलब कि जहाँ कार्य में जहाँ रुक रुक कर विद्युत धारा की आवश्यकता होती है वहाँ इस सेल का प्रयोग किया जाता है। और इसका आंतरिक प्रतिरोध होता है एक से पाँच ओम तक। आंतरिक प्रतिरोध कितना होता है? एक से पाँच ओम तक इसमें आंतरिक प्रतिरोध होता है। अब आता है नेक्स्ट शुष्क सेल या ड्राई सेल। डायग्राम में अपन देख रहे हैं कि जस्ते का एक पात्र होता है जो कैथोड का कार्य करता है। बीच के अंदर एक छड़ होती है कार्बन की जो एनोड का कार्य करती है, और छड़ के बाहर की साइड में एक मोटे कपड़े की एक थैली बनी होती है छड़ के चारों तरफ, उसमें थैली के अंदर भरा हुआ होता है मैग्नीज डाइऑक्साइड और कार्बन और अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का चूर्ण भरा हुआ होता है। M N O two plus C plus N H four C L plus Z N C L two, इनका जो चूर्ण भरा होता है इनका रेशियो क्या रहता है, एम एन ओ टू का तो रहता है दस परसेंट, सी का कार्बन का भी रहता है दस, N H four C L का रहता है दो, इसका रहता है वन। तो दस इस टू दस इस to two is to one, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि भाई शुष्क सेल में पाउडर का इसका क्या रेशियो रहता है। इस थैली के चारों तरफ में भी क्या भरा हुआ होता है, थैली के चारों तरफ भी ammonium chloride, zinc chloride, plaster of Paris की लुगदी भरी हुई होती है जो इलेक्ट्रोलाइट का कार्य करती है। अब इसमें इसका सबसे बड़ा है कि जो ई एम एफ होता है, इसका ई एम एफ होता है जो होता है ई एम एफ इसका होता है वन पॉइंट फोर से वन पॉइंट फाइव वोल्ट।
ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है। ड्राई सेल का जो ईएमएफ कितना होता है, 1.4 से 1.5 वोल्ट होता है। और इसकी जो कार्य क्षमता होती है, इसकी जो कार्य क्षमता होती है ये कितनी होती है, point zero eight four ampere hour, ampere hour, ठीक है, से five point six two five ampere hour तक इसकी क्षमता होती है। और इसका जो आकार होता है, इसकी साइज होती है, व्यास तो होता है तेरह एम एम और जो इसकी ऊंचाई होती है वो इक्यावन एम एम। तो तेरह इंटू इक्यावन से लेके तैतीस इंटू इकसठ एम एम तक इसकी साइज होती है। और इसका जो यूज होता है, इसका यूज आपको पता है कहाँ कहाँ होता है। इसका यूज आप सभी यूज लेते हो, घर के अंदर घड़ी में सेल डालते हो, या टॉर्च में आप सेल डालते हो, या विद्युत घंटी में सेल डालते हो, या कैमरे में सेल डालते हो, या खिलौने में सेल डालते हो, टेप रिकॉर्डर में सेल डालते हो, या रिसीवर में सेल डालते हो, वो कौन सा सेल होता है? ये ड्राई सेल होता है। इस सेल का अपन सबसे ज़्यादा यूज आता है और इसको यूज करने के बाद अपन क्या करते हैं, डिस्चार्ज हो जाता है तो अपन क्या करते हैं, फेंक देते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया था, प्राइमरी सेल होता है जो चार्जेबल नहीं होता, उसको यूज करने के बाद अपन फेंक देते हैं। तो ये कौन सा सेल है, ड्राई सेल। इसका यूज लिख लेते हैं कहाँ कहाँ होता है इसका यूज। पहला तो होता है टॉर्च में, दूसरा होता है टेलीफोन में, तीसरा होता है विद्युत घंटी में, फिर होता है कैमरे में, फिर दीवार घड़ी में, फिर विद्युत चालित खिलौने में आदि में इनका जो यूज होता है। और भी कई कई चीज़ में होता है, मैं शॉर्ट क्वेश्चन कराऊंगी तो उसमें भी इनका यूज आपको बताऊंगी कि भाई ड्राई सेल का यूज कहाँ कहाँ होता है। अब आता है मरकरी सेल। मरकरी सेल आपने देखा होगा, अपनी घड़ियों के अंदर छोटा सा जो गोल छोटा सा सेल लगाते हैं अपन, वो कौन सा होता है, मरकरी सेल होता है। घड़ी, हाथ की घड़ी होती है, उसके अंदर जो सेल लगाते हैं अपन छोटा सा बटन आकृति में, वो कौन सा होता है, मरकरी सेल होता है। तो ये क्या है, निकल आलेपित स्टील या स्टेनलेस स्टील का इसका बेलनाकार पात्र होता है। आपने देखा है कि जो सेल अपन डालते हैं स्टील का बना हुआ होता है, तो वो स्टील या स्टेनलेस स्टील का बेलनाकार होता है, जो किसका कार्य करता है, एनोड का कार्य करता है। सेल की तली में मरकरिक ऑक्साइड का चूर्ण की एक परत होती है। ये सेल है, नीचे का जो फ्लैट पोर्शन होता है वो क्या, इसमें क्या है, मरकरिक मर्क्यूरिक ऑक्साइड है, एच जी ओ का पाउडर भरा हुआ होता है इसके अंदर। इसकी जो एनोड की तरह कार्य करता है। इसके ऊपर पोटेंशियल ऑक्साइड की लुगदी भरी हुई होती है। इसके जो है, इसके ऊपर जो किसकी है, पोटेंशियल ऑक्साइड के ओ एच की लुगदी भरी हुई होती है और इस यह इलेक्ट्रोलाइट का कार्य करती है। इलेक्ट्रोलाइट परत के ऊपर शुद्ध जस्त चूर्ण का कैथोड बनाया जाता है। अब ये क्या है, जिंक का क्या बना हुआ है, कैथोड बना हुआ है। अब इसका जो ये है, इसका विद्युत वाहक बल है ई एम एफ, इसका कितना है, वन पॉइंट थ्री फाइव से वन पॉइंट फोर वोल्ट इसका विद्युत वाहक बल होता है। ठीक है, और ये बहुत छोटा होता है। इसका आकार क्या होता है, छोटा सा, आपने देखा है छोटा सा बटन की तरह होता है स्टील का, वो कौन सा होता है, मर्क्यूरिक सेल होता है। और इसकी जो साइज होती है सबसे छोटा होता है, व्यास तो होता है इसका चार एम एम तक और ऊंचाई इसकी होती है टू पॉइंट फाइव एम एम तक। ठीक है, इसको बटन सेल भी कहते हैं। इसको बटन की आकृति में होता है तो इसको बटन सेल भी कहते। ठीक है, और इसका यूज कहाँ आता है, इसका यूज हाथ की घड़ी में, पॉकेट कैलकुलेटर में, ठीक है, इनमें इसका यूज होता है। तो इसका यूज लिख लेते हैं, मरकरी सेल का यूज कलाई घड़ी में, कलाई घड़ी यानी कि हाथ की घड़ी में आप सेल डलाते हो, वो दुकान वाला पूछता है भाई साहब कौन सा सेल डलाना है। इसमें भी दो क्वालिटी आती है, एक तो सस्ती आती है और एक महंगी आती है। सस्ती आती है वो एक महीना डेढ़ महीना चलती है, महंगी आती है वो साल भर चल जाती है। दूसरा होता है इसका पॉकेट कैलकुलेटर में, पॉकेट कैलकुलेटर में इसका यूज होता है। और एक होता है हियरिंग एड में, कहाँ होता है hearing, H E A R I N G hearing A में इसका यूज होता है। फिर नेक्स्ट आ जाता है silver oxide cell. Silver oxide cell है, ये भी मरकरी सेल की तरह ही होता है। और इसमें जो अंतर क्या होता है कि मरकरी में तो क्या होता है, मर्क्यूरिक ऑक्साइड भरा हुआ होता है, इसमें इसकी जगह सिल्वर ऑक्साइड भरा हुआ होता है। मतलब कि एच जी ओ की जगह होता है आपके ए जी टू ओ। ये तो होता है इसमें मरकरी में, क्या होता है मरकरी वाले सेल में, और ये होता है सिल्वर ऑक्साइड वाली सेल में। सेल में मरकरी वाले सेल में एच जी ओ की जगह ए जी टू ओ भरा हुआ होता है। अब बस फर्क यही होता है। क्वेश्चन में अगर आ जाता है कि भाई सिल्वर ऑक्साइड सेल और मरकरी सेल में क्या अंतर है, तो सिल्वर ऑक्साइड सेल और मरकरी सेल में अंतर है कि मरकरी सेल होता है उसमें एच जी ओ भरा हुआ होता है, परंतु सिल्वर ऑक्साइड सेल है इसके अंदर ए जी टू ओ भरा हुआ होता है। ए जी टू ओ क्या होता है, सिल्वर ऑक्साइड। क्या है, सिल्वर ऑक्साइड। और मरकरी में क्या है, मर्क्यूरिक ऑक्साइड। ठीक है, अब इसकी जो ई एम एफ होती है, ई एम एफ कितनी होती है, वन पॉइंट फाइव वोल्ट होती है। तो एग्जाम में अपने पास ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि इसकी ई एम एफ कितनी होती है। और इसका यूज जो होता है छोटे से डिजी डिजिटल उपकरण में इसका प्रयोग किया जाता है। तो ज़्यादातर एग्जाम में मरकरिक सेल का आता है भाई इसका आइटम का नाम दे देते हैं कि भाई हाथ की घड़ी में कौन सा सेल प्रयोग किया जाता है, तो अपन को ध्यान होना चाहिए कि भाई मरकरी सेल जो होता है वो हाथ की घड़ी में, या मतलब अपन खुद देखते हैं, आप सेल डाल डलाते हो घड़ी में सेल डालते हो, या अपनी दीवार घड़ी में सेल डालते हो, या टॉर्च में सेल डालते हो, डालते तो हैं सेल, पर अपन को ये भी नहीं पता है कि ये सेल कौन से टाइप का है। तो जो घड़ी में छोटे आकृति बटन के आकृति का जो सेल होता है वो मरकरी सेल होता है, और जो अपन दूसरी जगह सेल काम में लेते हैं वो ड्राई सेल होता है। तो ये आज अपन ने पढ़ा था भाई प्राइमरी सेल के बारे में, भाई प्राइमरी सेल कौन-कौन से प्रकार के होते हैं। एक बार मैं आपको सबका विद्युत वाहक बल बता देती हूँ। देखो सबसे पहले वोल्टाइक सेल है, तो वोल्टाइक सेल का जो विद्युत वाहक बल है वन पॉइंट जीरो एट वोल्ट होता है।
दूसरा आता है डेनियन सेल। डेनियन सेल का जो विद्युत वाहक बल है 1.1 वोल्ट होता है। तीसरा आता है leclanche cell. Leclanche cell का विद्युत वाहक बल 1.46 वोल्ट होता है। चौथा आता है ड्राई सेल। ड्राई सेल का 1.4 से 1.5 वोल्ट विद्युत वाहक बल होता है। और इसमें ड्राई सेल में एम्पियर क्षमता भी पूछ लेता है भाई इसकी एम्पियर क्षमता कितनी होती है, तो पॉइंट जीरो एट फोर से five point six two five ampere hour A S तक इसकी क्षमता होती है। और फिर आता है मरकरी सेल। मरकरी सेल का विद्युत वाहक बल 1.35 से 1.4 वोल्ट होता है। और उसके बाद आता है silver oxide cell. Silver oxide cell का ईएमएफ होता है 1.5 वोल्ट। तो एग्जाम के अंदर या तो ये पूछ लेते हैं या ये पूछ लिया भाई 1.5 वोल्ट जो ईएमएफ है कौन से सेल का होता है, तो 1.5 है तो किसका हो गया, सिल्वर ऑक्साइड का विद्युत वाहक बल हो गया। आपको विद्युत वाहक बल दे दे और पूछे सेल तो भी अपन लिख सकते हैं, और अगर सेल दे दिया और इसका विद्युत वाहक बल पूछा। अब देखो इसमें प्राइमरी सेल में ये क्वेश्चन कौन कौन से बनते हैं, एक तो ईएमएफ कितना क्या होता है, एनोड और कैथोड पे कौन सा पाउडर भरा हुआ होता है, या इसका यूज कहाँ होता है। ज़्यादातर यूज ये मरकरी सेल और ड्राई सेल का ही क्वेश्चन में आता है कि इसका यूज कहाँ पे होता है। leclanche cell का आ जाता है भाई पॉजिटिव छड़ कौन सी होती है, नेगेटिव छड़ कौन सी होती है, वोल्टाइक सेल में भी पॉजिटिव नेगेटिव छड़ कौन सी होती है, तो इनके बारे में ये अपन ने देखा है। अब अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे भाई सेकेंडरी सेल क्या होते हैं, तो आप वेट करते रहिए नेक्स्ट वीडियो की। आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करें, और जिन्होंने कर दिया है उसको बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में मेरी Facebook की आईडी, Instagram की आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आप उन पे भी जाके आप देख सकते हैं। और अच्छा, व्हाट्सएप पे भी मेरी एक आईडी बनी हुई है, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप की भी आईडी दी हुई है। अगर आप व्हाट्सएप पे जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आईडी दी हुई है, उसको क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं।